नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू हम लेके आए हैं HSSC CRPF VYAPAM exam के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जिनको सॉल्व करने वाले हम विद रैशनल है। तो फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। बेहतरीन एमसीक्यू सेशन जिसकी शुरुआत करेंगे हम कुछ इंपॉर्टेंट और खास एमसीक्यू के साथ में, तो शेयर जरूर करिएगा ताकि मैक्सिमम जो है आ, लोग हमसे कनेक्ट हो सके और इस बेहतरीन एमसीक्यू सेशन का फायदा उठा सके। तो शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन एमसीक्यू सेशन की। सबसे पहला इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आप लोगों के सामने ये रहा।
The client is taking rifampin 600 milligram per oral daily to treat his tuberculosis. Which action by the nurse indicates understanding of the medication? First option है telling the client that the medication will need to be taken with juice. Second option है telling the client that the medication will change the color of the urine. Third है telling the client to take the medication before going to bed at night. Last है telling the client to take the medication if night sweat occur. Which is the correct one? फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। रिफाम्पिन दवाई का नाम है रिफाम्पिसिन, 600 मिलीग्राम डेली मरीज ले रहा है ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में। कौन सा एक्शन इंडिकेट करता है कि मेडिकेशन के बारे में नर्स जो है वो समझ चुकी है? चार ऑप्शन है आपके पास में, फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, बहुत ही शानदार। It's B, very good. Telling the client that the medication will change the colour of urine. जो रिफाम्पिसिन दवाई होती है वो यूरिन और बॉडी के जो फ्लूइड होते हैं, यूरिन भी एक तरह का बॉडी फ्लूइड है, यूरिन और जो बॉडी के फ्लूइड होते हैं उन सारे फ्लूइड के कलर को क्या कर देती है, चेंज कर देती है, है ना। और जो टेबलेट का कलर होता है, है ना, that is slightly red, तो उस तरीके का कलर यूरिन और बॉडी फ्लूइड का कलर हो जाएगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा बी। ए जो है ये जरूरी नहीं है। ए में लिखा हुआ है telling the client that the medication will need to be taken with juice, तो जूस के साथ में लेना बिल्कुल भी जरूरी नहीं होता है। सी ऑप्शन में लिखा हुआ है कि जो telling the client that the take the medication before going to bed time, तो ये ज्यादातर अर्ली मॉर्निंग फास्टिंग ली जाती है, इसको बेड टाइम नहीं लेते हैं। और लास्ट लिखा है telling the client to take the medication if night sweat occur, तो दवाई रेगुलर कोर्स में लेनी है, इसका स्वेट से कोई संबंध नहीं है, चाहे स्वेट हो चाहे नहीं हो, चाहे पसीना आए चाहे पानी आए, चाहे बुखार आए चाहे ना आए, चाहे बाढ़ आए तूफान आए, कुछ भी आए, दवाई रोज सुबह लेनी मतलब लेनी है, खाली पेट लेनी मतलब लेनी है। और दवाई से यूरिन का कलर और बॉडी का फ्लूइड जो है वो कैसे हो जाएंगे, रेडिश कलर के हो जाएंगे। ये दवाई का नॉर्मल इफेक्ट है, ये दवाई की वजह से होता है। रिफाम्पिसिन दवाई जो एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है वो प्रेगनेंसी के अंदर सेफ मानी जाती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है इस दवाई के बारे में, प्रेगनेंसी के अंदर रिफाम्पिसिन जो होती है वो क्या होती है, सेफ होती है।
अगली इंपॉर्टेंट बात इस रिफाम्पिसिन के बारे में कि ये सबसे ज़्यादा बैक्टीरियोसाइडल इफेक्ट देती है। जितनी भी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती है उसमें सबसे ज़्यादा बैक्टीरियोसाइडल मेडिकेशन जो है वो रिफाम्पिसिन को माना जाता है। इसलिए इस दवाई का माइकोबैक्टीरियम के खिलाफ कई जगह यूज किया जाता है, जैसे लेप्रेसी में भी इसको यूज में लिया जाता है। बहुत अच्छी माइकोबैक्टीरियम को लाइसिस करने वाली, डिस्ट्रॉय करने वाली दवाई मानी जाती है रिफाम्पिसिन। रिफाम्पिसिन दवाई जो होती है वो सबसे ज्यादा हिपेटोटॉक्सिक ड्रग है, हिपेटाइटिस करने वाली सबसे ज्यादा लीवर टॉक्सिक ड्रग जो है वो रिफाम्पिसिन होती है एंटी ट्यूबरकुलर में। तो यहाँ पे ये कुछ बातें रिफाम्पिसिन के बारे में इंपॉर्टेंट है जिनको आपको याद रखना है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। नेक्स्ट देखिएगा, आगे लेके जाता हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिएगा, the client is taking prednisone 7.5 milligram per oral each morning to treat his systemic lupus erythematosus. Which statement best explain the reason for taking the prednisone in the morning? एक मरीज है जो प्रेडनिसोन 7.5 मिलीग्राम ले रहा है ओरली हर मॉर्निंग को, और बीमारी का नाम है सिस्टमिक ल्यूपस एरिथमेटोसस। इस बीमारी के इलाज के लिए वो प्रेडनिसोलोन ले रहा है, डेली ले रहा है और 7.5 मिलीग्राम टैबलेट डेली ले रहा है। कौन सा स्टेटमेंट एक्सप्लेन करेगा कि जो प्रेडनिसोलोन ले रहा है मॉर्निंग में उसका बेस्ट रीजन एक्सप्लेन करेगा कौन सा स्टेटमेंट? पहला बोला जा रहा है there is less chance of forgetting the medication if taken in the morning. अगर सुबह सुबह ये ली जाए तो दवाई के भूलने के चांसेज कम हो जाते हैं, कई मरीज दवाई लेना भूल जाते हैं तो वो चांसेज कम हो जाते हैं। दूसरा, there will be less fluid retention if taken in the morning, सुबह सुबह लिया जाए तो इससे फ्लूइड रिटेंशन कम होगा। अगला है prednisone is absorbed best with the breakfast meal, breakfast meal के साथ में ये अच्छी एब्जॉर्ब होती है, दोपहर वाले और रात वाले खाने से ये नाराज रहती है तो उसके साथ में एब्जॉर्ब कम होती है। और लास्ट है morning administration mimic the body's natural secretion of corticosteroid. सुबह सुबह जब इसको देते हैं तो ये बॉडी के जो नॉर्मल नेचुरल कॉर्टिकोस्टेरॉइड का जो सिक्रीशन होता है उसकी मिमिक्री करती है, इसलिए ये बहुत अच्छे से काम करती है, नेचुरली रिलीज होने वाले कॉर्टिसोल की तरह काम करती है। Which is the correct one? Prednisone 7.5 milligram early morning administer कर रहे हैं, उसके करने के रीजन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। देखिएगा ए ऑप्शन यहाँ लिखा हुआ है कि less chance to forgetting medication if taken in the morning, तो जो भूलने वाला होता है वो सुबह और शाम देख के नहीं भूलता है, वो तो कभी भी भूल सकता है। तो ये जरूरी नहीं कि जो सुबह सुबह ली जाती है गोली वो तो नहीं भूलेगा और शाम को लेगा तो भूल जाएगा, तो ये तो खोटा जवाब है। दूसरा ऑप्शन लिखा हुआ है लेस फ्लूइड रिटेंशन होता है अगर मॉर्निंग में लेते हैं, तो ये कोई कंसेप्ट ही नहीं है। अगर प्रेडनिसोलोन दवाई फ्लूइड रिटेंशन करेगी तो उतना ही करेगी जितना शाम को लेने पे करती है, तो ये भी कोई कंसेप्ट नहीं है। तीसरा है कि ब्रेकफास्ट मील के साथ में ये अच्छा एब्जॉर्ब होती है, तो ये भी खोटा जवाब है, नेसेसरी नहीं है, क्योंकि जो ब्रेकफास्ट के साथ में एब्जॉर्ब होएगी वैसा ही वो दोपहर के खाने और रात के खाने के साथ में एब्जॉर्ब होएगी, मतलब लंच और डिनर के साथ में भी वैसा ही होगा। तो ये तीनों ही जवाब जो है वो क्या है, खोटे हैं।
डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जैसा कि आप सब लोगों ने डी आंसर को यहाँ पे टिक किया है, बहुत बढ़िया, प्राउड ऑफ यू। कि बॉडी के जो नेचुरल सिक्रीशन होते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड के, उसका मिमिक्री करेगी अगर इसको अर्ली मॉर्निंग आप एडमिनिस्टर करते हो, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग हार्मोन जो है वो सिक्रेट होते हैं और उसी समय ये हार्मोनल टैबलेट ज्यादातर प्रीफर की जाती है। इसलिए आपने देखा होगा कि हाइपोथायरॉइड वाली जो ड्रग होती है थायरोक्सिन टैबलेट, उसको भी हम अर्ली मॉर्निंग देते हैं किसी भी मरीज को, और वो भी एक हार्मोनल टैबलेट है, ये स्टेरॉइड हार्मोन है, इसको भी हम अर्ली मॉर्निंग देते हैं, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग अगर ये देवें तो ये बॉडी के नॉर्मल जो नेचुरल सिक्रेशन है कॉर्टिकोस्टेरॉइड का, उसकी मिमिक्री करते हैं और ये बॉडी के लिए सबसे बेस्ट है। तो डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ए, बी और सी तीनों ही खोटे जवाब है। प्रेडनिसोन के बारे में ये तीनों ही स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल इनकरेक्ट है, खोटे है। वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। A new diabetic is learning to administer his insulin. एक नया डायबिटिक है जो सीख रहा है इंसुलिन एडमिनिस्टर करना। He receive 10 unit of NPH and 12 unit of regular insulin. Her morning उसको 12 यूनिट तो आर इंसुलिन और 10 यूनिट एन इंसुलिन लगाना होता है। Which of the following statement reflect understanding of the nurse's teaching? कौन सा मरीज का स्टेटमेंट ये रिफ्लेक्ट करता है, ये बताता है कि वो नर्स की टीचिंग को समझ चुका है। पहला है when withdrawing up my insulin I should draw up the regular insulin first. जब मैं अपना इंसुलिन विड्रॉ करूंगा तो मैं रेगुलर इंसुलिन को पहले विड्रॉ करूंगा। दूसरा बोल रहा है when drawing up my insulin I should draw up the NPH insulin first. मैं एनपीएच इंसुलिन को पहले विड्रॉ करूंगा। अगला कह रहा है it doesn't matter which insulin I draw up first. ये कोई मायने नहीं रखता कि मैं कौन सा इंसुलिन पहले ड्रॉ करता हूं। और last I can not mix the insulin so I will need two shots. मैं इंसुलिन को मिक्स नहीं कर सकता इसलिए दो शॉट लेने की जरूरत नहीं है। कितना शानदार ऑप्शन है देखिएगा, कितना शानदार सवाल है, और अगर बहुत शानदार कंसेप्ट है आपके माइंड में तो आहा क्या मजा आता है फिर इसका जवाब देने का। मतलब, मतलब आप, आप उस, उस फीलिंग को महसूस करिए जो एक मतलब एक सही कंसेप्ट पता होने पे सही जवाब देने पे जो आती है, बस उसके बराबर जिंदगी में कोई सुख नहीं है। मतलब, मतलब कोई ऐसा सुख नहीं है जो उस फीलिंग को बयान कर सके, को, कोई ऐसे वर्ड भी नहीं है उस फीलिंग को बयान करने का। ये मैं कई बार अनुभूति करता हूं और मुझे अच्छे से पता है कि आप लोग इसको अनुभव कर रहे होंगे। बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने इस सुख की अनुभूति अभी-अभी की है क्योंकि उनको अच्छे से पता है कि साहब आर इंसुलिन और एन इंसुलिन का कंसेप्ट हम जानते हैं। क्या कंसेप्ट है सुनिएगा। रेगुलर इंसुलिन को आर इंसुलिन कहते हैं और एनपीएच इंसुलिन को एन इंसुलिन कहते हैं। आर इंसुलिन जो होती है वो शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन होती है और एन इंसुलिन जो होती है वो इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन होती है। एन इंसुलिन थोड़ी क्लाउडी होती है, आर इंसुलिन क्लियर होती है। ये आर इंसुलिन जो होती है वो कैसी होती है, क्लियर, और ये एन इंसुलिन होती है थोड़ी क्या होती है, क्लाउडी। समझ लो बात को। दोनों इंसुलिन को मिक्स करके मरीज को लगाना होता है, तो डी आंसर तो खोटा हो गया कि दो बार लगानी होगी क्योंकि इसको मिक्स नहीं कर सकते, ये खोटा जवाब है।
दोनों इंसुलिन में से एक इंसुलिन को पहले निकालना और एक को बाद में निकालना ये भी फिक्स है। पहले निकालते हैं आर को और फिर निकालते हैं एन को, आर एन ये कंसेप्ट है, फर्स्ट आर देन एन. तो इसका मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कौन सी पहले निकलेगी, ये भी खोटा स्टेटमेंट है, क्योंकि पहले आर निकलेगी फिर एन निकलेगी। बी में बोला जा रहा है कि पहले हम एनपीएच इंसुलिन को निकालेंगे, तो ये भी खोटा है क्योंकि ये तो बाद में निकलेगी, ये दूसरे नंबर पे है। हमने बोला पहले आर फिर एन, तो आर पहले, रेगुलर पहले, तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। मैक्सिमम लोगों ने जवाब भी दिया कि आर इंसुलिन पहले और एन इंसुलिन बाद में। याद रखने का तरीका आर और N, registered nurse, R N number होते हैं ना, आर एन आर एम नंबर, तो रजिस्टर्ड नर्स, तो R regular N NPH insulin, ऐसे या। इसके अलावा कंसेप्ट क्या है, आर इंसुलिन हमने बोला क्लियर होती है और ये क्लाउडी होती है। तो अगर आपने आर इंसुलिन को पहले लिया, कितना यूनिट, 12 यूनिट, फिर आप 10 यूनिट एन इंसुलिन भर रहे हो और मान लो आर इंसुलिन का एक आध बूंद एन इंसुलिन के साथ में मिक्स हो गया, तो एन इंसुलिन ऑलरेडी क्लाउडी है, क्लियर इंसुलिन अगर मिस भी होगी तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आपने एन इंसुलिन अगर पहले भर दिया और आप आर इंसुलिन को बाद में भर रहे हो और एन इंसुलिन का एक आध ड्रॉप आर इंसुलिन के क्लियर वाले में चला गया तो वो क्लाउडी हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे बहुत बेसिक, बहुत फंडामेंटल कंसेप्ट है कि पहले किसको ले क्लियर इंसुलिन को, आर को, फिर किसको ले क्लाउडी इंसुलिन को, एन को। समझ रहे हो बात को? तो आर एन आपको याद रखना है और उस आधार पे सही जवाब क्या बन जाएगा, ए, कि जब हम ड्रॉ करेंगे इंसुलिन तो पहले हम क्या लेंगे, आर इंसुलिन, और फिर हम क्या लेंगे, एन इंसुलिन। समझ रहे हो बात को? बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। A 4-year-old with cystic fibrosis has a prescription for Viokase pancreatic enzyme. बीमारी है सिस्टिक फाइब्रोसिस, उम्र है 4 साल और दवाई प्रिस्क्राइब हुई है पैनक्रियाटिक एंजाइम, वियोकेस नाम से पैनक्रियाटिक एंजाइम। क्यों दिए जा रहे हैं एंजाइम? माल एब्जॉर्प्शन को प्रिवेंट करने के लिए। सबसे करेक्ट टाइम क्या है इन एंजाइम को देने का? सबसे करेक्ट टाइम क्या है पैनक्रियाटिक एंजाइम को देने का? 1 घंटा खाने से पहले, 2 घंटा खाने के बाद में, खाने के साथ में और खाली पेट। करेक्ट टाइम। सिस्टिक फाइब्रोसिस बीमारी है। सिस्टिक फाइब्रोसिस एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर होता है। फाइब्रोटिक डिजीज ऑफ पेनक्रियाज भी बोलते हैं इसको, fibrotic disease of pancreas. Cystic fibrosis बीमारी जो होती है उसमें सीएफटीआर प्रोटीन की डेफिशिएंसी के कारण, सीएफटीआर एक प्रोटीन होती है उसकी डेफिशिएंसी के कारण जो एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है, जो कि डक्ट वाली ग्लैंड होती है अपनी बॉडी में, उसके फंक्शन डिफॉल्ट होते हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड का डिसऑर्डर है और उसमें एक्सोक्राइन ग्लैंड के सारे जो सिक्रीशन है वो थिन की जगह क्या हो जाते हैं, थिक। बॉडी के सारे सिक्रीशन थिन की जगह क्या हो जाते हैं, थिक हो जाते हैं, गाढ़े हो जाते हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड का डिसऑर्डर है cystic fibrosis, autosomal recessive disorder है सिस्टिक फाइब्रोसिस। अब सारे सिक्रीशन थिक हो जाएंगे तो सब जगह ब्लॉकेज हो जाएगा और सारे ऑर्गन गड़बड़ होने लग जाते हैं। तो ब-, इस बच्चे का लंग्स भी अफेक्ट होता है, जो है उसका इंटेस्टाइन भी अफेक्ट होता है, पेनक्रियाज के सिक्रेशन थिक हो जाते हैं, लीवर के सिक्रेशन थिक हो जाते हैं, बाइल जो है वो अगर एक्सक्रीट आउट नहीं होगा तो जॉन्डिस हो जाती है, पेनक्रियाज सिक्रेशन बाहर नहीं आएगा तो पेनक्रियाज का फाइब्रोसिस हो जाता है, इसलिए इसको फाइब्रोटिक डिजीज ऑफ पेनक्रियाज भी बोलते हैं सिस्टिक फाइब्रोसिस को। और इंटेस्टाइन जब ढंग से काम नहीं करेगी तो मिकोनियम जो न्यूबॉर्न बेबी का होता है वो अंदर ही रुक जाता है, इसको मिकोनियम इलियस के नाम से हम जानते हैं। बहुत ज्यादा अमाउंट में जो है undigested food material stool form में बाहर आता है फाउल स्मेल के साथ में, बल्किंग ऑफ स्टूल देखने को मिलती है। और एब्जॉर्ब एंजाइम की वजह से एब्जॉर्प्शन नहीं होता है, उसकी वजह से माल एब्जॉर्प्शन देखने को मिलता है। तो इस बीमारी में मरीज के जो जो फूड मटेरियल है उसके मेटाबॉलिज्म के लिए और वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो, मेटाबोलाइज हो, इसके लिए एंजाइमेटिक टैबलेट देते हैं। पेनक्रियाज के एंजाइम काम नहीं करते तो पेनक्रियाज की एंजाइमेटिक टैबलेट देते हैं। तो टैबलेट तब देंगे तब फायदा होगा जब वो खाना खा रहा है। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है सी। कुछ लोगों ने बिल्कुल सही से जवाब भी दिया। इसको खाने से पहले नहीं, खाने के बाद में नहीं, खाने के साथ में देना होता है। और खाली पेट तो गड़बड़ी है, खाने से पहले और खाली पेट एक ही तरह के जवाब है। तो ए और डी तो वैसे ही खोटे हो गए, और सी जो है वो आंसर बोल रहा है बिल्कुल सही कि ईच मील और स्नैक के साथ में ये हम देंगे पेनक्रियाटिक एंजाइम, जो कि डाइजेशन को बढ़ावा देगा, और डाइजेशन अच्छे से होगा तो फूड जो है वो बॉडी में लगेगा, काम आएगा, तो माल एब्जॉर्प्शन ठीक होगा। होता ना कि ये बच्चा खाना खाता है, इसको खाना लगता ही नहीं है, मतलब वो डाइजेस्ट नहीं होता है, और डाइजेशन होगा, खाना लगेगा तो बॉडी ग्रोथ करेगी। बाकी ए बी और डी जो है ये सही समय नहीं है इस एंजाइमेटिक टैबलेट को देने का। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सी। बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। आइसोनियाजाइड आईएनएच एक दवाई है जो प्रिस्क्राइब की है एक फैमिली मेंबर को जो कि एक्सपोज हुआ है टीबी में। आईएनएच आइसोनियाजाइड एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है जो प्रिस्क्राइब की है एक फैमिली मेंबर को जो कि एक्सपोज हुआ है टीबी से। सवाल ने बोला है nurse is aware that the length of time that the medication will be taken is, कितना समय लेगी ये दवाई, कितने टाइम तक इस दवाई को लेना पड़ेगा। ट्यूबरकुलोसिस से एक्सपोजर हुआ है, टीबी है नहीं उसको, तो हमने एज ए प्रोफाइलैक्टिक दवाई शुरू कर दी। आइसोनियाजाइड एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है जिसको एज ए प्रोफाइलैक्टिक भी दिया जाता है, क्योंकि ये दवाई जो होती है ये प्रोफाइलैक्सिस का काम करती है। फर्स्ट एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग आइसोनियाजाइड ही है जिसको दिया जाता है। ये दवाई आपने दे दी और ये दवाई जब आपने दी तो मरीज जो है उसको ये दवाई कितने टाइम तक लेनी होगी ये आप क्या बताएंगे? छह महीना, तीन महीना, अठारह महीना, चौबीस महीना, सिक्स, थ्री, एटीन और twenty four month, which is the correct one?
फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। आइसोनियाजाइड प्रिस्क्राइब किया फैमिली मेंबर को, एक्सपोज हुआ है जो टीबी से, कितनी लेंथ तक इस दवाई को लेना पड़ेगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिएगा नॉर्मली ऑन एंड एवरेज जो टाइम पीरियड होता है वो नाइन मंथ होता है। ऑन एंड एवरेज जो है एक साल के अंदर अंदर तक लेनी होती है, मतलब नौ महीने तक लेनी होती है। वैसे तो कई सारे रेजिमेन है एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग देने का, पर on and average time period होता है नौ महीने के अंदर अंदर तक, नौ महीने तक, और मैक्सिमम एक साल। तो दो रीडिंग जो है, दो यहाँ पे ऑप्शन अट्ठारह महीने और चौबीस महीने तो बहुत ज्यादा है, तो ये तो बन ही नहीं सकते क्योंकि एक साल से भी ज्यादा का टाइम है, और तीन महीने जो है वो बहुत कम टाइम है। तो डेफिनेटली करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या बनेगा, छह महीना, सिक्स मंथ, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, है ना। नॉर्मली वैसे तो एक साल तक आप एज ए प्रोफाइलैक्टिक ड्रग को दे सकते हो, एक्सपेक्टेड टाइम जो है उसके ऊपर डिपेंड करता है टीबी कॉन्टेक्ट से, और एक साल तक दे सकते हो, लेकिन बाकी ऑप्शन उससे संबंधित नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर क्या रहेगा, ए। तीन महीने बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड है, छह महीने से नौ महीने तक और एक साल तक दिया जा सकता है। वेरी गुड, बहुत अच्छे, कुछ लोगों ने ठीक से जवाब दिया है, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। The client is admitted to the postpartum unit with an order to continue the infusion of pitocin. Pitocin मतलब ऑक्सीटोसिन, और यूनिट कौन सी है, पोस्टपार्टम मतलब बच्चा डिलीवर हो चुका है, और कंटिन्यू कौन सी दवाई दे रहे हैं हम, ऑक्सीटोसिन दे रहे हैं, ना पिटोसिन दे रहे हैं, ऑक्सीटोसिन दे रहे हैं। कौन सी फाइंडिंग इंडिकेट करती है कि पिटोसिन जो है उसका डिजायर इफेक्ट आ गया? क्या ऐसी फाइंडिंग आपको मिलेगी वो ये इंडिकेट करती है कि जो पिटोसिन आपने दिया था उस पिटोसिन का डिजायर इफेक्ट आ गया है। फर्स्ट ऑप्शन है the fundus is deviated to the left, fundus जो है वो लेफ्ट साइड में डेविएटेड हो गया। Fundus is firm and in the mid line, fundus firm हो गया और मिड लाइन में आ गया। Fundus is boggy, fundus boggy हो गया। Fundus is two finger breadth below the umbilicus, umbilicus से दो फिंगर नीचे की तरफ फंडस प्रेजेंट है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, कौन सा ऐसा जो है, अ, ऑप्शन है जो आपको ये इंडिकेट कर रहा है कि जो ऑक्सीटोसिन का इफेक्ट आप लाना चाहते थे वो डिजायर इफेक्ट आ चुका है। क्या करना चाहते थे आप ऑक्सीटोसिन देके, कौन सा इफेक्ट लाना चाहते थे? वेरी गुड, वेरी गुड, कुछ लोग बिल्कुल सही से पहचान रहे हैं, बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, वेरी गुड। पिटोसिन या ऑक्सीटोसिन का मेन फंक्शन अगर आपको पता है तो आप इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। मेन काम क्या है ऑक्सीटोसिन का, फटाफट से कमेंट करिएगा। मेन काम क्या है ऑक्सीटोसिन का, मेन फंक्शन क्या है, what is the function of oxytocin? Oxytocin जो है उसका मेन फंक्शन क्या है?
Very good, uterine contraction. क्या मेन काम है? यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन। और पोस्ट पार्टम पीरियड के अंदर यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन करा के क्या आप इफेक्ट लाना चाहते हैं? ब्लीडिंग को रोकना चाहते हैं। क्या रोकना चाहते हैं? ब्लीडिंग। पोस्टपार्टम पीरियड में ऑक्सीटोसिन यूट्रस को कॉन्ट्रैक्ट करा के किसको डिक्रीज करेगा? ब्लीडिंग को डिक्रीज करेगा। तो ब्लीडिंग को डिक्रीज तब होगी जब यूट्रस का जो फंडस वाला पार्ट है वो कॉन्ट्रैक्ट होके कैसा हो गया? फर्म हो गया, हार्ड हो गया और मिड लाइन में आ गया। बी है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। करेक्ट आंसर क्या है? बी। यूट्रस फंडस अगर हार्ड हो गया, फर्म हो गया, मिड लाइन में आ गया, इसका मतलब ऑक्सीटोसिन का डिजायर इफेक्ट आ गया। अगर यूट्रस जो है ए ऑप्शन के अनुसार डेविएटेड हो गया लेफ्ट के अंदर, तो इसका मतलब ब्लैडर फुल है, है ना। अगर यूट्रस जो है वो लेफ्ट के अंदर डेविएटेड हो जाता है, ये इंडिकेट करता है कि उस लेडी का ब्लैडर जो है, यूरिनरी ब्लैडर, वो भरा हुआ है, उसको खाली करने की जरूरत है। फोलिस कैथेटर करो, कुछ भी करो, उसको खाली करो, है ना। अगर और इसका मतलब है वो डेविएटेड हो गया, इसका मतलब यूट्रस अभी बोगी है, फर्म नहीं हुआ है। कैसा है? बोगी। बोगी यूट्रस सही नहीं है। यूट्रस सही यूट्रस कौन सा माना जाता है? फर्म। यूट्रस बोगी होगा तो ब्लीडिंग होएगी वहां पे। B for boggy, B for bleeding, याद रखिएगा। आंसर सी इनकरेक्ट है, क्योंकि मसल की टोन जब नहीं होती है तब फंडस बोगी होता है। तो ये सी ऑप्शन में लिखा हुआ है बोगी फंडस, इसका मतलब मसल की टोन जो है वो क्या है, अभी नहीं आई है, उसकी वजह से ये बोगी है। तो ऑक्सीटोसिन जो है उसका डिजायर इफेक्ट अभी तक आया नहीं है। और डी जो है फंडस जो है दो फिंगर बिलो यहाँ पे लिखा हुआ है, जो कि पोजीशन जो है वो इस, इस ऑक्सीटोसिन के फंक्शन से रिलेटेड नहीं है, है ना। जो पोजीशन है यूट्रस की that is not related to the function of oxytocin, इसलिए डी खोटा है। तो आंसर क्या बनेगा? बी। ए, सी और डी यहाँ पे खोटे जवाब है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। A nurse is teaching a group of new graduate about the safety need of the client receiving chemotherapy. एक नर्स टीच कर रही है कुछ नए ग्रेजुएट ग्रुप को, किसके बारे में? सेफ्टी नीड के बारे में, जो कि रिसीव कर रहे हैं chemotherapy. Before administering chemotherapy the nurse should, chemotherapy administer करने से पहले नर्स क्या करेगी? नए ग्रेजुएट है कुछ, उनको टीच कर रही है नर्स सेफ्टी नीड के बारे में जो क्लाइंट रिसीव कर रहा है कीमोथेरेपी। ये कीमोथेरेपी एडमिनिस्टर करने से पहले नर्स क्या करेगी, कौन सा एक्शन काम में लेगी? Administer a bolus of IV fluid, administer pain medication, administer an anti emetic, allow the patient a chance to eat. चार ऑप्शन दिए हुए हैं। कीमोथेरेपी आप लगाने के लिए नए ग्रेजुएट लोगों को सेफ्टी नीड के बारे में बता रहे हो, तो कीमो को लगाने से पहले क्या करना होता है ये क्या बताओगे आप? आईवी बोलस।
पेन मेडिकेशन, एंटी एमेटिक और पेशेंट को एक चांस देंगे कि हम तुम्हारे कीमो लगाने जा रहे हैं, एक मौका दे रहे हैं तुम्हें खाना खाने का, फटाफट से खा लो। Which is the correct one, है ना? कितने मजेदार ऑप्शन होते हैं, मतलब <laughs> कभी-कभी ऐसे ऑप्शन को सोच के हँसी आती है, है ना, कि हम तुम्हें चांस दे रहे हैं, फटाफट से खाना खा लो। बहुत अच्छे। तो आप लोगों ने तो बिल्कुल सही जवाब दिया है, आपकी सोच बहुत हाई फाई हो चुकी है। एक होता है वाईफाई और एक होता है हाई फाई, तो आप वाईफाई को यूज कर करके हाई फाई हो गए हो। हम सब लोग वाईफाई ज्यादा यूज करते हैं, जब भी कहीं वाईफाई मिल जाता है हम यूज कर लेते हैं। तो वाईफाई को यूज करके हम इतने हाई फाई हो गए कि हमारे जवाब हाई फाई बनने लगे हैं और हमारा जवाब है सी, और आप सबको मिलता है हाई फाइव। सी करेक्ट है। एंटी एमेटिक, कीमोथेरेपी देने से पहले हर मरीज को एंटी एमेटिक देना होता है आधा घंटा पहले ondansetron. Very good, very good. Ondansetron आधा घंटा पहले हर मरीज को देना होता है कीमोथेरेपी देने से पहले, क्योंकि कीमोथेरेपी क्या करती है, नोजिया वोमिटिंग। ओंडानसेट्रॉन क्या करेगा, नोजिया वोमिटिंग को रोकने का काम करेगा। तो ये एजेंट एडमिनिस्ट्रेशन करना होता है। किसी भी मरीज को कीमोथेरेपी देने से पहले कोई बोलस आईवी फ्लूइड देने की जरूरत नहीं है, पेन मेडिकेशन देने की जरूरत नहीं है, और खाना के लिए अलाउ करना कोई नीड वाला काम नहीं है। तो ए, बी और डी खोटे जवाब है। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि हम क्या एडमिनिस्टर करेंगे, anti emetic ondansetron. Very good, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, proud of you, good, very good. आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। अच्छा, आप लोग कंटेंट को शेयर नहीं कर रहे हैं भाई, है ना, कंटेंट आप दूसरे लोगों तक पहुंचा ही नहीं रहे हैं। और अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इसलिए शेयर नहीं कर रहे हैं कि साहब हमने ये पढ़ा है और ये कंटेंट तो ऐसा लग रहा है कि ये तो एग्जाम में आने वाला कंटेंट है। ऐसा मतलब अपने को अंदर ही अंदर थोड़ा विश्वास पैदा होता है, और होगा डेफिनेटली, क्योंकि हम रोज मेहनत कर रहे हैं। तो हम ऐसा, मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप शायद ऐसा सोच रहे हो कि अगर मैंने पढ़ा और किसी और को बता दिया तो फिर उसका हो जाएगा तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। <laughs> ऐसी अगर सोच आपकी हुई है तो बिल्कुल मत डरो, क्योंकि ये जो कंटेंट है ये सिर्फ कंसेप्ट बनाएगा। जो एग्जाम में आएगा ना वो मैं बताऊँगा जब एग्जाम सर के ऊपर होगा, उस दिन आप किसी को शेयर मत करना। जो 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 चीजें एग्जाम में आएगी वो मैं एग्जाम से पहले आपको बता दूँगा, वो किसी को मत बताना, ठीक है। और वो मैं कुछ खास लोगों को ही बताऊँगा, सबको बताऊँगा ही नहीं, चिंता मत करो। तो <laughs> वो मटेरियल थोड़ा अलग है, वो मटेरियल मैं आपको बाद में दूँगा, तब तक आप इसको तो शेयर करो। आप शेयर करते ही नहीं हो शायद इस डर से, तो अगर ये डर है तो मैं निकाल देता हूँ आपके दिमाग से। आप इसको थोड़ा दूसरे लोगों तक पहुंचाओ, मॉरल ड्यूटी समझो, है ना। मैं आपको हमेशा कहता रहता हूँ, पर शायद आप पहुंचाते नहीं हो, बोले सर तो बोलते रहते हैं पर हम नहीं पहुंचाएँगे। तो पहुंचाओ इसको, ये कंसेप्ट बनाओ लोगों के, कंसेप्ट तो बनाओ, मदद तो करो। एग्जाम में तो हम दूसरा कंटेंट देखेंगे, है कि नहीं है। <laughs> तो शेयर करें प्लीज, है ना, शेयर करें, लाइक करें। कुछ लोग लाइक he नहीं करते हैं, अच्छा डिसलाइक ही कर दे, लाइक नहीं करो तो डिसलाइक करो, कुछ तो दबाओ, एक बटन दबा हुआ होना चाहिए ना, तो लाइक आते हैं ना डिसलाइक आते हैं, दोनों ही खराब है ना। कुछ करना चाहिए, कुछ करो, कुछ करो, बहुत बढ़िया। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा।
Before administering methotrexate orally to a client with cancer, the nurse should check the methotrexate जो है उसको ओरली एडमिनिस्टर करने से पहले क्या चीज आप चेक करेंगे? IV site, electrolyte, blood gases, vital sign. Methotrexate देने से पहले, कैंसर का मरीज है, मेथोट्रेक्सेट देने से पहले क्या चेक करेंगे? वेरी गुड, कुछ लोगों ने बोला आईवी साइट, आईवी है ही नहीं, ये तो क्या है, ओरल ही है, थोड़ा तो ढंग से देखो। ये तो बिल्कुल खोटा जवाब है भाई। आईवी साइट तब देखते हैं जब मेथोट्रेक्सेट आईवी दिया जाता है। सवाल कह रहा है मेथोट्रेक्सेट कैसे दे रहे हो आप ओरली, तो आईवी तो हो ही नहीं सकता, ये तो बिल्कुल खोटा जवाब है, है ना, आईवी नहीं हो सकता, ये गलत जवाब है। इलेक्ट्रोलाइट और ब्लड गैसेज दोनों ही खोटे हैं क्योंकि इनका संबंध किडनी और लंग्स से है। मेथोट्रेक्सेट जो मेडिकेशन होती है वो इलेक्ट्रोलाइट और ब्लड गैसेज को डिस्टर्ब नहीं करता है, इसलिए बी और सी भी खोटे। तो ए खोटा हो गया, बी खोटा हो गया और सी खोटा हो गया, तो जवाब एक ही बचा, डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मेथोट्रेक्सेट मेडिकेशन देने से पहले, ये कीमोथेरेपी एजेंट है और इसको देने से पहले वाइटल साइन जरूर चेक करें, है ना, वाइटल साइन स्टेबल होने चाहिए किसी भी कीमोथेरेपेटिक एजेंट को एडमिनिस्टर करने से पहले। तो डेफिनेटली यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, डी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, कुछ लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। ए खोटा जवाब है, जिन्होंने ए लिखा है वो पचास बार डी लिखेंगे, अलग अलग है ना, डी को एक साथ पचास बार नहीं लिखना है, लिखना एक ही बार है और अलग अलग लिखना है, क्योंकि जो एक साथ ज्यादा बार लिखते हैं ना वो कमेंट मेरे को सो नहीं होता, इसलिए एक ही बार लिखो और पचास बार लिखो। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार। क्वेश्चन है, vitamin K is administered to a newborn shortly after birth for which of the following reason. किसी भी न्यूबॉर्न बेबी को बर्थ होने के तुरंत बाद में, बर्थ होने के तुरंत बाद में विटामिन के एडमिनिस्टर किया जाता है, क्या रीजन है विटामिन के को एडमिनिस्टर करने के पीछे रीजन क्या है? विटामिन के बर्थ होने के बाद में आप एडमिनिस्टर कर रहे हो, कारण पूछा गया है, डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट करने में, इन्फेक्शन को ट्रीट करने में, इलेक्ट्रोलाइट को रिप्लेस करने में, या क्लोटिंग जो है उसको फैसिलिटेट करने में। What is the role of vitamin K? Vitamin K एक फैट सोल्यूबल विटामिन है, इसको हम क्लोटिंग विटामिन भी कहते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, कुछ लोगों ने जवाब सही दिया है, इसको क्लोटिंग विटामिन भी कहते हैं। विटामिन के जो है वो डिलीवरी के बाद में न्यूबॉर्न बेबी को दिया जाता है क्योंकि उसकी जो गट म्यूकोसा होती है, इंटेस्टाइनल म्यूकोसा जो होती है वो स्टेराइल होती है और विटामिन के की बॉडी में डेफिशिएंसी होती है, और विटामिन के जो होता है वो क्लॉटिंग फैक्टर नंबर सेकेंड, सेवन।
नाइन और टेन इनके एक्टिवेशन के लिए जरूरी है, तभी क्लोटिंग की मैकेनिज्म कंप्लीट होएगी। इसलिए विटामिन के जो है उसको देने से क्लोटिंग जो है वो फैसिलिटेट होएगा। तो डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। विटामिन के जो है वो दिया जाता है डिलीवरी के बाद में न्यूबॉर्न को, ताकि उसमें क्लोटिंग होवे। विटामिन के का संबंध डायरेक्टली डिहाइड्रेशन से नहीं है, ये डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट नहीं करता है। विटामिन के इन्फेक्शन को ट्रीट नहीं करता है और इलेक्ट्रोलाइट का रिप्लेस भी नहीं करता है। तो ए, बी और सी तीनों ही खोटे जवाब है। डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि ये क्लोटिंग को फैसिलिटेट करेगा और ब्लीडिंग जो है उसको प्रिवेंट करेगा, ब्लीडिंग नहीं होने देगा। बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। The client with an ileostomy is being discharged, which teaching should be included in the plan of care? एक मरीज है जिसको इलियोस्टोमी कर रखा है। Ileostomy is the create on stoma और opening in the ileum. Intestine का पार्ट है इलियम, और इलियम के अंदर स्टोमा या ओपनिंग क्रिएट कर रखना होना इलियोस्टोमी कहलाता है। कौन सी टीचिंग जो है प्लान के अंदर इंक्लूड की गई है, प्लान ऑफ केयर के अंदर इलियोस्टोमी वाले मरीज को? फर्स्ट है use karaya powder to seal the bag, second है irrigate the ileostomy daily, third one है stoma adhesive is the best skin protector, और लास्ट है Neosporin ointment can be use to protect the skin. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। इलियोस्टोमी के साथ में मरीज है, कौन सा प्लान ऑफ केयर टीचिंग का के अंदर आप इंक्लूड करेंगे, कौन सी चीज इंक्लूड करेंगे टीचिंग के अंदर? वेरी गुड, है ना। इरिगेशन लिखा है कुछ लोगों ने, इलियोस्टोमी को डेली इरिगेशन करेंगे, बी ऑप्शन कुछ लोगों ने चूज किया है, जो कि एक खोटा जवाब है, क्योंकि इलियोस्टोमी को इरिगेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है, है ना। इलियोस्टोमी को इरिगेट नहीं करते हैं कभी भी। कोलोस्टोमी का इरिगेशन तो फिर भी किया जाता है, पर इलियोस्टोमी को इरिगेट नहीं करते हैं, क्योंकि इलियोस्टोमी में लिक्विड फॉर्म के अंदर ही फूड सब्सटेंस होते हैं ज्यादातर। तो बी खोटा जवाब है, बी आंसर गलत है। कराया पाउडर जो है वो बैग को सील करने में यूज नहीं किया जाता है, क्योंकि ये सील कर ही नहीं सकता, इसमें सीलिंग की मैकेनिज्म ही नहीं होती है। कराया पाउडर जो होता है वो कभी भी सीलिंग पर्पज से यूज नहीं किया जाता है, तो ये भी खोटा जवाब है। और नियोस्पोरिन ऑइंटमेंट जो है उसको स्किन प्रोटेक्शन में काम में नहीं लेते हैं, क्योंकि एक एंटीबायोटिक है, एंटीबायोटिक स्किन का प्रोटेक्शन नहीं करती है, इन्फेक्शन में यूज किया जाता है एंटीबायोटिक को, तो डी भी खोटा जवाब है। तो ए, बी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। स्टोमा एडेसिव जो है वो बेस्ट स्किन प्रोटेक्टर है, नियोस्पोरिन नहीं है वो, स्टोमा एडेसिव है। स्टोमा एडेसिव जो है इलियोस्टोमी बैग को चिपकाने में काम में लेते हैं, और स्टोमा एडेसिव जो है वो बैग को अच्छे से चिपका के रखेगा तो जो
फ़ीड जो आपका फिकल मैटर है वो टच नहीं करेगा स्किन को, तो स्किन जो है उसकी इंटीग्रिटी को कोई गड़बड़ नहीं पहुंचेगी वहां पे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? C, that is stoma adhesive is the best skin protector. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आज के इस वीडियो लेक्चर में थे। होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी बात को याद रखें कि शेयर करना ना भूलें, डरे नहीं, घबराए नहीं, मैं बैठा हूं ना, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, इसको शेयर जरूर कर दे। और इसके अलावा एक काम करें, भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने, तो सारथीपन दिखाए, किसी की मुस्कान का कारण बने। मिलते हैं दोबारा एक नई एनर्जी, नए कंटेंट के साथ में, कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ ट्रिकी, कुछ कंसेप्चुअल एमसीक्यू के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।